दोस्तों आज तक आप सिर्फ किसी भी लैंग्वेज में ऑटोमेटिकली सबटाइटल्स ऐड करते थे, आज के बाद आप किसी भी लैंग्वेज में ऑटोमेटिकली वॉइस को डब कर सकते हो। हाँ दोस्तों, ये YouTube ने नया फीचर निकाला है जिसको यूज करके आप अपने वॉइस को जो आप बोल रहे हो, जैसे मैं इस वीडियो में हिंदी में बात कर रहा हूँ, तो आप इसी ऑडियो को, इस जो अभी मैं बात कर रहा हूँ इस ऑडियो को आप इंग्लिश में, फ्रेंच में, पोर्चुगीज में या किसी भी डिफरेंट लैंग्वेज में आप इसको ट्रांसलेट कर सकते हो ऑटोमेटिकली। मतलब जो मैं अभी बोल रहा हूँ उस ऑडियो को ही आप ऑटोमेटिकली ट्रांसलेट कर सकते हो। ये YouTube ने एक नया फीचर निकाला है, क्योंकि आज तक आप लोग सिर्फ ऑटोमेटिक सबटाइटल्स यूज करते थे और आपने मेरी पिछली वीडियोस भी देखी होंगी जिसमें मैंने बताया है ऑटोमेटिक सबटाइटल्स को कैसे ऐड करना है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा ऑटोमेटिक वॉइस को कैसे आप डब कर सकते हो बिना कोई एक्सटर्नल टूल को यूज किए। आपको यूट्यूब स्टूडियो में कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स करनी होगी, जिसके बाद आपका वॉइस हर वीडियो में ऑटोमेटिकली डब हो जाएगा और इससे आपको बहुत ही ज्यादा फायदा होने वाला है, क्योंकि जब आप ऑटोमेटिक सबटाइटल्स ऐड करते थे सिर्फ उसी से आपको ज्यादा अर्निंग होता था, ऑडियंस रिटेंशन बढ़ता था, आपकी वीडियोस पे ज्यादा व्यूज आते थे। और सोचिए कि अगर आप ऑटोमेटिकली डब कर देंगे, मतलब आपका वीडियोस को जो आपका लैंग्वेज है, जो बात कर रहे हैं उसी को ऑटोमेटिकली आप ट्रांसलेट कर देंगे, तब आपका कितना व्यूज बढ़ेगा और ऑडियंस रिटेंशन की तो बात ही मत कीजिए, और जो आपके वीडियोस पे डॉलर बनेगा वो सबसे ज्यादा बनेगा। क्योंकि जब भी आप अपने वीडियो को दूसरे लैंग्वेज में एक्सेसिबल बनाते हो, मतलब दूसरे लैंग्वेज में बनाते हो, तो उससे क्या होता है, जैसे अब मैं इंग्लिश का एग्जांपल ले लेता हूँ, अभी मैं इस वीडियो को हिंदी में बना रहा हूँ और इसी वीडियो को मैं ऑटोमेटिकली इंग्लिश में ट्रांसलेट कर देता हूँ, तो इस वीडियो को इंग्लिश मतलब इंग्लैंड, यूएसए, यूके, फ्रांस, मतलब आ, इंडिया के बाहर जहां चाहे वहां लोग देखेंगे। और उससे क्या होगा कि जो बाहर देश में, बाहर कंट्रीज में एड्स चलते हैं आपकी वीडियोस पे, तो एड्स पे जो है सबसे ज्यादा वहां पे पैसा मिलता है। मान लीजिए अगर आपको इंडिया में दस रुपए मिल रहे हैं एक एड के, तो आपको बाहर देश में, अमेरिका में या यूएस में, यूके में आपको उसे क्या आपको वहां पे सौ रुपए, दो सौ रुपए वैसे मिलेंगे। तो उससे आपका बहुत ही ज्यादा अर्निंग बूस्ट होने वाला है और यूट्यूब के इस फीचर को लाने के बाद बहुत ही लोगों को बहुत ही ज्यादा हेल्प होने वाला है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ उसको सेटिंग कैसे करना है जिससे कि आपका वीडियो ऑटोमेटिकली डिफरेंट लैंग्वेजेस में डब हो जाए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यूट्यूब ने यहाँ पे मेल भेजा है, we will soon enable automatic dubbing for new videos. मतलब जब भी आप न्यू वीडियो अपलोड करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो आपका वीडियो जो है डब हो जाएगा। उसके लिए आपको कुछ सेटिंग्स करनी होगी। आप यहाँ पे यूट्यूब का मेल देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है we will enable this on your channel in the coming weeks. मतलब आपके चैनल पे जल्दी ये फीचर आ जाएगा। बहुत लोगों के चैनल पे ऑलरेडी आ गया है और बहुत लोगों के चैनल पे अभी नहीं आया है। तो अगर आपके चैनल पे आया है कि नहीं चेक करने के लिए क्या करना है, आप यहाँ देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे ये भी लिखा हुआ है कि आप इसको ऑन भी कर सकते हैं और ऑफ भी कर सकते हैं। और कोई नहीं चाहेगा दोस्तों कि उनकी वीडियोस पे ज्यादा व्यूज आए, ज्यादा सब्सक्राइबर्स आए और ज्यादा अर्निंग हो। इसलिए मैं तो कहता हूँ कि आप लोग भी इस फीचर को एनेबल कर लो। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे उसको एनेबल करना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम गूगल क्रोम पे चले जाते हैं। आप वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन पे जाएंगे तो वहां से आप नहीं कर पाएंगे, आपको गूगल क्रोम पे आना है और आपको यहाँ पे वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेना है। तो दोस्तों हमको क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पे हमको यूट्यूब स्टूडियो ओपन कर लेना है। और दोस्तों अगर आपको क्रोम ब्राउजर में यूट्यूब स्टूडियो कैसे ओपन करना है ये नहीं आता है तो मैं यहाँ पे आई बटन पे एक वीडियो डाल दूंगा, वहां पे मैंने चार से पांच डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स बताए हैं जिससे आप वाई टी स्टूडियो को क्रोम ब्राउजर में ओपन कर सकते हैं, आप उसको जाके देख सकते हैं। अब हम वाई टी स्टूडियो में आ गए हैं। उसके बाद हमको क्या करना है, मतलब जिस भी वीडियो में हमको automatic dubbing करना है, वॉइस चेंज करना है, हमारा ऑडियो को चेंज करना है, उसमें हमको वीडियो पे क्लिक कर लेना है। हमको यहाँ पे वीडियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो पेंसिल आइकॉन है, डिटेल्स वाला ऑप्शन है लेफ्ट साइड में, इसको हमको क्लिक कर लेना है। और उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आपको स्क्रॉल करना है, नीचे आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे सबसे नीचे आपको आ जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं शॉर्ट रिमिक्सिंग का ऑप्शन आपको मिलेगा। शॉर्ट रिमिक्सिंग के ठीक ऊपर आपको यहाँ पे मिलेगा automatic dubbing. और दोस्तों ये फीचर आपको ऑटोमेटिकली नहीं आएगा, इसकी इसको आने से पहले आपको एक और सेटिंग करना है जो आपको कस्टमाइजेशन में जाके करना होता है, उसको भी मैं आपको बताने वाला हूँ अभी। उससे पहले आप यहाँ पे देख लीजिए आपको वीडियो में कैसे ऐड करना है। तो वीडियो में ऐड करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा है, automatic dubbing, और यहाँ पे मैनुअली रिव्यू डब्स, मतलब मैनुअली रिव्यू आपको करना है कि नहीं वो यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि अगर आपको किसी भी डिफरेंट लैंग्वेज में अगर आप ऑडियो को रिव्यू कर, मतलब अपलोड करते हैं तो उसको अगर आप मैनुअली रिव्यू करना चाहे तो उसके लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया है। इसको आपको यहाँ पे अगर टिक करते हैं मैनुअली रिव्यू तो आप यहाँ पे देख सकते हैं man review dubs in all language, मतलब अगर आपको सारे के सारे लैंग्वेज में रिव्यू करना है, मतलब उतना टाइम लगे आपको, तो आप उसको क्लिक कर सकते हैं। और अगर आपको नहीं, सिर्फ आपको जो एक्सपेरिमेंट लैंग्वेज है, कुछ एक्सपेरिमेंट लैंग्वेज है जिसमें कि हिंदी आता है और कुछ थोड़े से एक्सपेरिमेंट लैंग्वेजेस है, तो उसको अगर आपको करना है तो आपको सेकंड वाला ऑप्शन क्लिक करना है। अगर आपको मैनुअली रिव्यू नहीं करना है तो आपको इसको अनटिक कर सकते हैं और उसके बाद आप डायरेक्टली अपलोड कर सकते हैं। और दोस्तों ये सेटिंग आने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे इसको बैक चले जाते हैं हम पहले, और बैक जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको सबसे नीचे जो सेटिंग वाला ऑप्शन है, यहाँ पे सबसे लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं सेटिंग वाला ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ पे सेटिंग्स में general, channel, upload defaults, permission, ये सब आपको ऑप्शन मिलेंगे। तो आपको यहाँ पे सिंपली यहाँ पे अपलोड डिफॉल्ट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं बेसिक इन्फो है, तो आपको यहाँ पे एडवांस सेटिंग्स पे चले जाना है। एडवांस सेटिंग्स पे आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे भी आप देख सकते हैं automatic dubbing automatically translates your audio tracks into different languages and adds them to your video, मतलब आपका ऑटोमेटिकली ट्रांसलेट कर देगा और आपके वीडियो में ऐड कर देगा। तो आपको खुद से कोई एक्सटर्नली मतलब कोई भी ऐप यूज नहीं करना है, आपको डबिंग आर्टिस्ट हायर नहीं करना है, आप YouTube के इस कमाल की फीचर से अपना वॉइस को डब कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन है, इसको आपको ध्यान से देखना है दोस्तों। इसको आप सही से नहीं करेंगे तो आपका जो है ऑटोमेटिक डब नहीं हो पाएगा और उस वीडियो पे आप कभी डबिंग नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अलाउ automatic dubbing और यहाँ पे manually review dubs before publishing. तो यहाँ पे आपने देखा था पिछली वीडियो में, मतलब पिछले सेटिंग में मैंने बताया कि आपको मैनुअली रिव्यू करना है कि नहीं, वो सेटिंग है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अलाउ automatic dubbing, यहाँ पे दो ऑप्शन है। तो आपको यहाँ जो फर्स्ट वाला है उसको टिक कर लेना है और यहाँ पे सेकंड वाला जो है उसको आप अगर चाहें, अगर आपको मैनुअली रिव्यू करना है तभी आप इसको टिक करें। अगर आपको हर वीडियो में मैनुअली रिव्यू करना है तो आप इसको सेकंड वाला जो टिक है उसको आप टिक बॉक्स कर सकते हैं। उसके बाद आप हर वीडियो में मैनुअली रिव्यू कर सकते हैं। अगर आपको इसको नहीं करना है तो आप इसको टर्न ऑफ कर दें। और जो फर्स्ट वाला है दोस्तों उसको आपको एनेबल करना बहुत ही जरूरी है, उसको नहीं करेंगे तो आपका वीडियो डबिंग नहीं होगा, तो उसको आपको कर लेना है। और इतना करने के बाद आपको यहाँ पे जो नीचे सबसे नीचे सेव बटन है इस पे आपको क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपका हर वीडियो में आपसे ऑटोमेटिकली वॉइस डबिंग हो जाएगा। मतलब आपको सिर्फ वीडियो बना के डालना है, जैसे आप इतने दिन वीडियो बना के डालते थे ऑटोमेटिक सबटाइटल्स आते हैं, सबटाइटल्स भी आप डाल सकते हैं।
और सबटाइटल डालने के बाद ये ऑटोमेटिकली जो डबिंग वाला फीचर है ऑटोमेटिकली आपके वीडियोस में हर वीडियो में आ जाएगा। और दोस्तों किस किस को ये फीचर ऑलरेडी मिल गया है कमेंट करके जरूर बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye bye.